हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं कंवलजीत कुमार, स्वागत है आपके अपने चैनल KK Mechanic पर। तो आज हमारे पास टीवीएस की Phoenix bike आई हुई है, जिसका किक स्प्रिंग टूटा हुआ है और पिकअप में भी थोड़ी प्रॉब्लम है। तो चलिए इसको फटाफट से खोल लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसका किक खोलेंगे। इसके बाद अब हम इसका क्लच कवर खोल लेंगे। क्लच कवर को निकालने के बाद इसका रोटर खोल लेंगे। रोटर का काम ये होता है मोबिल फिल्टर करना, और रोटर का जो नट है वो उल्टी दिशा में खुलता है, खोलते वक्त आप ध्यान दें। इसके बाद हम इसका clutch plate खोलेंगे। clutch plate का मेन बोल्ट जो है सीधा खुलता है, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हम इसका clutch plate चेक कर लेते हैं, क्योंकि पिकअप में भी प्रॉब्लम था। तो आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से clutch plate पूरा जल के राख हो चुका है, पूरा काला हो गया है। अब हम इसका हाउजिंग उतार के क्लच स्प्रिंग निकालते हैं, जो कि टूटी हुई है। पहले इसका लॉक निकालेंगे, फिर वाशर, फिर इसका बूस एक प्लास्टिक का होता है, उसके बाद स्प्रिंग को निकालेंगे। आप देख सकते हैं स्प्रिंग टूटा हुआ है। अब हम इसकी साफ़ सफाई अच्छे से कर लिए हैं। अब अब हम इसको पहले स्प्रिंग लगाएंगे, उसके बाद clutch plate लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये टूटा हुआ स्प्रिंग है, ये नया स्प्रिंग है। स्प्रिंग आप आसानी से लगा सकते हैं, इसमें टाइमिंग नाम का कोई चीज़ होता नहीं है, आप सीधे सीधे उसमें लगा सकते हैं, कुछ टाइमिंग सेट उट नहीं करना पड़ता है। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसको हम आसानी से इसमें बैठा के फिर इसका बूस लगाएंगे, फिर एक इसमें पतला सा वाशर होता है उसको लगाएंगे, उसके बाद फाइनली इसमें लॉक लगा देंगे। और लॉक लगाने के बाद इसका स्प्रिंग हम इसके, इसके जगह पर हम चढ़ा देंगे जहाँ इसका जगह है, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। स्प्रिंग लग चुका है। अब हम इसमें किक को चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं अब किक बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। हाउजिंग को लगा लेंगे। हाउजिंग लगाने के बाद अब हम इसमें clutch plate को, clutch plate हम चेंज कर दिए हैं, नया लगा रहे हैं। clutch plate को बिठाने के बाद फाइनली इस पर जो क्लच सेंटर होता है उसको लगा के हम, हम हाउजिंग में इसको सेट कर लेंगे। आप देख सकते हैं हाउजिंग में सेट करने के बाद हम इस पर अच्छे से इसका नट, मेन नट टाइट कर लेंगे पूलर की मदद से। आपको छीनी हथौड़े का इस्तेमाल नहीं करना है, उससे नट ख़राब हो जाएगा। अब हम इसका स्प्रिंग लगा लेंगे अच्छे से बैठा के। लगाते समय आपको ध्यान देना है स्प्रिंग तिरछी ना हो।
स्प्रिंग को हमने अच्छे से टाइट कर लिया है। इसके चार जो नट बोल्ट होते हैं हमने अच्छे से टाइट कर लिया है। अब हम इसका रोटर टाइट कर लेंगे। एक बार फिर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसके, इसका जो रोटर का नट होता है वो उल्टी दिशा में खुलता है, तो हमने इसको टाइट कर लिया है। और फाइनली इसका ढक्कन लगा के हम इसका स्क्रू टाइट कर लेंगे। ये रोटर पूरा कंप्लीट टाइट हो चुका है। अब हम इसका क्लच कवर लगा लेंगे। क्लच कवर लगाते समय पैकिंग का आप ज़रूर ध्यान दें। अब इसके सारे जो क्लच कवर का जो नट बोल्ट है वो हम पूरा सब बराबर टाइट करेंगे, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, ताकि हम ऐसे ही आपको, आपके लिए जानकारी वाली अच्छी वीडियो लाते रहें। इसका क्लच वायर लगा के हम इसे टाइट कर लेंगे। क्लच कवर के सारे नट बोल्ट को दोबारा से चेक कर लेना है और फाइनली इसमें हम किक लगा के किक को पूरे अच्छे से टाइट कर लेंगे। अब ये bike पूरी रेडी हो चुकी है। इसमें इंजन ऑयल डाल के कंप्लीट है। हमें उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।